को इंदुरा में लगता चोरी की वार्दात सामने एसी तरह का एक मामला सामने इंदौर के एरुक्व धाना शेत्र में यहां एरपोर्ट के सामने प्रॉष क्मानी को चोरों ने निशान बनाय और चोरी की वार्दत को अंजाम दे कर फरार हो गए फिलहाल घटना सामने आने के बाद पूरे मामले की शिकायत पीडितने अरोडरम थाने पर भी की लेकिन पुलिस ने पूरे मामले में सामान F.I.R. दर्श कर पूरे मामले को रफ़दफ़ा कर दिया घटना इंदोर के अरोडरम थाना शेत्र की बताई जा रही है यहीं एरपोर्ट के सामने स्वभाग स्टेट पास कॉलोनी इस्थित है इस कॉलोनी में रहने वाला परिवार रंग पंचमी के मौके पर अपने परीजनों के साथ गाउ में गई हुए थे जब वे गाउ से लोटे तो उनके घर का दर्वाजा अलमारी का लॉक भी तूटा हुआ था और अलमारी में रखे सोने चांदी के करीबन पास से चहलाग के जेवरात गाइब थे इसके साथ ही सतर हजार के आएस पास नगद रुपे भी अलमारी के अंदर रखा हुआ था वही गाइब था वही पूरा सामान अस्तिवेसे था पूरी घटना सामने आने के बाद फरियादी ने पूरे मामले के शिकार दरडरम पुलिस को भी की लेकिन पूरे मातर सामाने चोरी का प्रकरन डर्च कर मामले को इतिशिरी कर दिया वही घटना को लेकर फरियादी का भी यही कहना है कि जिस कॉलनी में वह रहता है वहाँ पर आए दिन चोरी की वारदात सामने आती रहती है पुलिस की रात्री गश्ट को लेकर वे उसने कई तरह के प्रश्चने खड़े किये अब देखना होगा कि मामले में पुलिस किस तरह से जाच आगे करती है तरह जार नगत था और पांस तोड़ा को हार थो आने 25 ग्राम की चूड़ी थी तोड़ कितना समाझ चलेगे आप इस्वाम चानी मिला कर कितने लागव दिशाओं और पांसो ग्राम की मोटिपाई जब थी और इन छोरियों की कान की कडियों थी वो बड़ी चोरिगी ने सब पांदाजन पहांच लाग तरकाम माने चार जोर कडियों रखी थी वो छोड़ी मोटिपाई जापन चोरियों की थी वीछोड़ा वीछोड़ी बहुत सारा समान था सब चलेगे बाव चालीस तोजार गवाव से सवना पांस दर्स लाग रुपे की चोरियों गई आपके मां पांस साथ लाग रुपे की चोरियों गई आपके मां ऐसे मात लगाए तो आप लोग कहां गयत थे कुछ कारिक्रा में अरे गाओं में गय था ना पिताई सांस गया थोड़ी थी रंग पंचिवी थी तो रंग पंचिवी गज़े से यह भईयों भी आई गयो तो पुलीस मे पुलीस में सिकायत करी आपके में प्लीस वाला आच पास कहीं सिस्टी टीवी लगे हैं मैं था अपे लगार हिए हुए लगा आच पास कहीं नहीं लगी वह वहां तक हैंस नहीं करती है